हेलो एवरीवन, आज हम ग्यारहवीं क्लास का दूसरा चैप्टर पढ़ेंगे जिसमें हम जानेंगे कि भूवैज्ञानिक संरचनाएं किस प्रकार से स्थलाकृतियों को प्रभावित करती हैं, ठीक है, जो कि आपके भारत के भौतिक पर्यावरण पेपर का एक चैप्टर है, ठीक है। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। देखो, भूगोल में एक बहुत बड़े भूगोलवेत्ता हुए हैं, ठीक है, जिनका नाम है विलियम मॉरिस डेविस, ठीक है। इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था कि स्थल रूप संरचना प्रक्रम और समय का प्रतिफल होता है। यहाँ पर संरचना का मतलब है भूवैज्ञानिक संरचना, Geological Structure. तो चलिए भारत देश के संदर्भ में इसको समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है। सबसे पहले जानते हैं इसमें कि भूवैज्ञानिक संरचना का अर्थ क्या होता है, जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर का। पृथ्वी की पपड़ी में मौजूद चट्टानों की व्यवस्था। पपड़ी का मतलब होता है पृथ्वी का क्रस्ट, ठीक है। उस क्रस्ट में चट्टानों का अरेंजमेंट कैसा है, ठीक है। चलिए थोड़ा इसको समझते हैं। पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है वो बेसिकली तीन भागों में बटी हुई है, क्रस्ट, मेंटल और कोर, ठीक है। इस क्रस्ट को हिंदी में पपड़ी या भूपरपट्टी कहते हैं, ठीक है ना। तो इस क्रस्ट में चट्टानों की व्यवस्था किस प्रकार है, ठीक है। तो बेसिकली चट्टानें कितने प्रकार की होती हैं? तीन, आग्नेय, अवसादी और रूपांतरित। और चट्टानें क्या होती हैं? खनिजों का मिश्रण होती हैं, ठीक है। और खनिजों पर तापमान का, दबाव का और रासायनिक प्रभाव का अलग-अलग प्रभाव पड़ता है। जैसे फॉर एग्जांपल सोना है, सोने को यदि गर्म करेंगे तो क्या हो जाता है? वो पिघलने लगता है, पिघल जाता है, ठीक है ना। वहीं अगर कोयला है, कोयले को अगर गर्म करेंगे तो वो जलने लगेगा, ठीक है ना, और उससे क्या उत्पन्न होगी? ऊर्जा उत्पन्न होगी, ठीक है। तो देखा आपने, दोनों अलग-अलग प्रकार के खनिज हैं लेकिन उनसे अलग-अलग रिएक्शन पैदा हो रहे हैं, ठीक है ना। तो अलग-अलग खनिजों से बनी चट्टानें तापमान, दबाव और रासायनिक प्रभाव के कारण अलग-अलग रिएक्शंस पैदा करती हैं, ठीक है ना। और इनके रिएक्शंस का परिणाम क्या होता है? विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियां, ठीक है ना। तो क्रस्ट में जो आग्नेय चट्टानें हैं, अवसादी चट्टानें हैं और रूपांतरित चट्टानें हैं, वो एक ऐसे व्यवस्थित क्रम में नहीं होती हैं, बल्कि वो आपस में गुथी हुई होती हैं, ठीक है ना, पूरा मिक्सचर फॉर्म में होती हैं, गुथी हुई होती हैं। तो उन पर जब रिएक्शंस होता है तो वो एक साथ मिश्रित परिणाम सामने हमारे आते हैं, ठीक है ना। तो क्रस्ट में जैसी चट्टानी संरचना होगी उसके ऊपर स्थलाकृतियां वैसे ही निर्मित होंगी। क्यों? क्योंकि इस चट्टानी संरचना पर अंतर्जात बल निरंतर काम करता है। तापमान, अंतर्जात बल माने तापमान, दबाव, ठीक है ना, ये निरंतर काम करता है। और बहिर्जात बल जो अपरदन के पांच कारक हैं, नदी, हिमानी, पवन, ठीक है, समुद्री लहरें और भूमिगत जल, ये निरंतर इन स्थलाकृतियों पर कार्य करते हैं, ठीक है, जिसके कारण ये स्थलाकृतियां अपना रूप बदलती रहती हैं, ठीक है।
तो भूवैज्ञानिक संरचना का अर्थ क्या हुआ? पृथ्वी की पपड़ी में मौजूद चट्टानों की व्यवस्था। पृथ्वी के क्रस्ट में चट्टानों का अरेंजमेंट कैसा है, ये उस स्थान की भूवैज्ञानिक संरचना Geological Structure कहलाता है, ठीक है ना। It's very simple. इसे आप सीधे सीधे रॉक स्ट्रक्चर भी आप कह सकते हैं, ठीक है ना। तो ये है भूवैज्ञानिक संरचना। और अब जानते हैं भारत की भूवैज्ञानिक संरचना किस प्रकार की है। तो भारत को भूवैज्ञानिक संरचना के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है, ठीक है। पहला इसमें प्रायद्वीपीय खंड, दूसरा है हिमालय का क्षेत्र और तीसरा है सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र मैदान, ठीक है। इन तीनों खंडों की क्या विशेषता है? इन तीनों खंडों के अपनी सिमिलर रॉक है, मतलब इनकी अपनी विशेष चट्टान है। इनका जो स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर में जैसे फॉल्ट्स हो गया, इनमें थ्रस्ट्स हो गए, इनमें फ्रैक्चर्स, फिशर्स, ठीक है, जो ये लीनियमेंट फीचर्स होते हैं वो उसका अपना स्ट्रक्चरल मौजूद है। एक जियोलॉजिकल हिस्ट्री है, मतलब प्रायद्वीपीय खंड जो है अपना एक निश्चित समय में बना है, सबसे पहले बना है। हिमालय का निर्माण उसके बाद हुआ है और गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान सबसे लेट में हुआ है। तो सबसे पहले समझते हैं प्रायद्वीपीय खंड को, ठीक है। तो भारत का जो ये दक्षिण वाला हिस्सा है ये प्रायद्वीपीय खंड कहलाता है, ठीक है। तो हम इस वाले स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं। इसमें कौन-कौन सी चट्टानें मौजूद होती हैं? ग्रेनाइट, नीस और ज्वालामुखी बेसाल्ट लावा। अब बोलने में तो ये बड़ा स्पष्ट लग रहा है कि यहाँ पर ग्रेनाइट है, यहाँ पर नीस है और बेसाल्ट लावा है, लेकिन ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, बहुत ही जटिल है, ठीक है। ऐसा क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि यहाँ पर अलग-अलग युगों में बनी चट्टानों के समूह पाए जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर युग को डिफाइन करते हैं, ठीक है। युग से तात्पर्य है Geological Time Scale, यानी कि पृथ्वी की उत्पत्ति से लेकर आज तक जो टाइम पीरियड है उसे Geological Time Scale के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं मानव की उत्पत्ति इस सेनोजोइक एरा में हुई है, ठीक है ना। तो मानव की उत्पत्ति कितनी लेट में हुई है और आप देख लीजिए पृथ्वी की उत्पत्ति कहाँ से शुरू हुई है, ठीक है ना। तो इसमें सबसे पहले हम जिस चट्टानी समूह की बात करेंगे वो है धारवाड़ सिस्टम, ठीक है। देखिए इसका जो नाम रखा गया है वो कर्नाटक के, कर्नाटक राज्य के धारवाड़ जिले के नाम पर रखा गया है, धारवाड़, ठीक है ना, क्योंकि इस प्रकार की चट्टान के सबसे ज्यादा निक्षेप वहीं पर पाए गए थे, ठीक है। और ऐसा नहीं कि सिर्फ वहीं पर पाए जाते हैं, ये और दूसरे क्षेत्रों में भी पाए जाते हैं, लेकिन बहुतायत में वहां पर मिले तो इसे धारवाड़ सिस्टम कहते हैं। और बताऊं इस प्रकार की चट्टान पृथ्वी के इतिहास में कब बनी? अर्ली प्रीकैम्ब्रियन फेज में, ठीक है, अर्ली प्रीकैम्ब्रियन फेज में। तो शुरुआती जो चट्टान है, सबसे पुरानी जो चट्टान है उसको धारवाड़ सिस्टम कहा जाता है। इसमें नीस और शिस्ट प्रकार की चट्टानें यहाँ पर पाई जाती हैं, मेटामॉर्फिक रॉक्स यहाँ पर पाई जाती हैं, ठीक है। इसमें कोई फॉसिल नहीं होते हैं, ठीक है, कोई भी इसमें अवशेष नहीं है।
प्रीकैम्ब्रियन, बहुत ही गर्म अवस्था में जब पृथ्वी रही होगी, ठीक है। और इस धारवाड़ सिस्टम को आर्कियन रॉक सिस्टम भी कहा जाता है, ठीक है। दूसरा जो रॉक सिस्टम यहाँ पर पाया जाता है उसे द पुराना रॉक सिस्टम कहते हैं और इसमें दो प्रमुख चट्टानों के समूह हैं। पहला है विंध्यन सिस्टम और दूसरा है कुडप्पा सिस्टम। देखिए विंध्यन सिस्टम कहाँ है? विंध्यन सिस्टम है जो ये विंध्याचल पर्वत श्रेणी है उसके पास में, ठीक है। इसका नाम ही विंध्याचल पर्वत श्रेणी के आधार पर रखा गया है विंध्यन सिस्टम, ठीक है। और दूसरा है कुडप्पा। कुडप्पा जो है वो आंध्र प्रदेश के कुडप्पा जिले के आधार पर रखा गया है, कुडप्पा जिले के आधार पर, ठीक है ना। इसका नाम कुडप्पा रखा गया, कुडप्पा रॉक सिस्टम। और इस पुराना रॉक सिस्टम की उत्पत्ति कब हुई? लेट प्रीकैम्ब्रियन में, ठीक है। तो धारवाड़ सिस्टम था अर्ली प्रीकैम्ब्रियन फेज में और पुराना रॉक सिस्टम है लेट प्रीकैम्ब्रियन फेज में। तीसरा जो रॉक सिस्टम यहाँ पर मौजूद है वो है द आर्यन रॉक सिस्टम, ठीक है। इसमें जो सबसे पहले जो चट्टान आई उसे द गोंडवाना सिस्टम के नाम से जाना गया। कार्बोनिफेरस पीरियड के एंड से लेकर के इसकी उत्पत्ति होना शुरू हुई। मैप पर आप देख सकते हैं गोंडवाना का जो क्षेत्र है वो कहाँ है, ठीक है। जैसे आज भारत में छोटा नागपुर का जो पठारी क्षेत्र है वहां पर एक गोंडवाना सिस्टम की चट्टानें पाई जाती हैं, ठीक है। आज हमारे जो कोल का 98% जो भाग है वो इसी गोंडवाना सिस्टम में मौजूद है, ठीक है। और ये गोंडवाना सिस्टम भारत में दामोदर नदी घाटी में, महानदी घाटी में और गोदावरी नदी घाटी बेसिन में मौजूद है इस रॉक सिस्टम की चट्टानें, ठीक है ना। तो द आर्यन रॉक सिस्टम में सबसे पहले तो गोंडवाना सिस्टम की चट्टानें की उत्पत्ति हुई, उसके बाद आया जुरासिक सिस्टम। राजस्थान और कच्छ में, भारत में कच्छ के पास में इस प्रकार के चट्टानों के समूह पाए गए हैं, ठीक है। इसमें जो विशेष रूप से है वो कोरल लाइमस्टोन और लाइमस्टोन और सैंडस्टोन की चट्टानें यहाँ पर मौजूद हैं, ठीक है ना, इस जुरासिक सिस्टम के अंतर्गत। तो आर्यन रॉक सिस्टम में दूसरा है जुरासिक सिस्टम, तीसरा है द डेक्कन ट्रैप, ठीक है। मैसोजोइक एरा के एंड में एक भयंकर ज्वालामुखी एक्टिविटी हुई, ठीक है, और पूरे महाराष्ट्र और उसके आसपास के क्षेत्र में जो लावा की परत बिछी, ठीक है, उस परत को ही आज द डेक्कन ट्रैप के रूप में जाना जाता है, ठीक है। अब ज्वालामुखी विस्फोट हुआ और जो परत बिछी तो डेफिनेटली यहाँ पर ज्वालामुखी बेसाल्ट लावा की प्रधानता पाई जाती है, ठीक है। जो लावा जो लावा अपर सरफेस में बहकर जम जाता है वो बेसाल्ट लावा कहलाता है, और जो जो लावा पृथ्वी के अंदर ही जम जाता है जिसमें ग्रेन्स पाए जाते हैं वो ग्रेनाइट कहलाता है, ठीक है। तो ग्रेनाइट धरती के अंदर बनता है और बेसाल्ट लावा धरती की ऊपर सतह पर बनता है, ठीक है। इसमें ग्रेन्स नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। तो आपने देखा कि अलग-अलग टाइम पीरियड में बनी चट्टानों के कारण भारत का जो ये प्रायद्वीपीय खंड है वो अलग-अलग पठारों में बंट गया है, ठीक है ना। तो इसीलिए ये भारत में सबसे बड़े भूभाग में फैले हुए हैं। प्रायद्वीपीय खंड भारत में सबसे बड़े भूभाग में फैला हुआ है।
इसका विस्तार कहां से कहां तक है? पश्चिम की अगर बात करें तो पश्चिम में कच्छ की खाड़ी, ठीक है, कच्छ की खाड़ी के पास में बताया जैसे जुरासिक सिस्टम यहाँ पर मौजूद है। कच्छ की खाड़ी से पूर्व में कार्बी एंगलोंग पठार असम में, एक्चुअली ये पठार यहाँ पर मौजूद है, कार्बी एंगलोंग पठार, ठीक है ना, यहां तक प्रायद्वीपीय खंड का विस्तार है। उत्तर में अरावली पहाड़ियों के पश्चिम से होकर, तो अरावली की पहाड़ियां यहाँ पर मौजूद हैं, तो अरावली की पहाड़ियों से होकर के दिल्ली और फिर यमुना और गंगा नदी के समानांतर बहकर राजमहल की पहाड़ियों के साथ ये गंगा के डेल्टा तक फैला हुआ है। तो इस प्रकार, और दक्षिण में तो ये पूरा नीचे तक ही विस्तृत है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि जो प्रायद्वीपीय खंड है वो भारत में सबसे बड़े भूभाग में फैला हुआ है और सबसे प्राचीन है, सबसे पुराना भूभाग यही है, ठीक है ना। दूसरा इसमें हिमालय और अन्य अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वतमालाएं, कहने का अर्थ है बेसिकली हिमालय पर्वतमाला, ठीक है। देखो हिमालय पर्वत का जो निर्माण हुआ वो सेनोजोइक एरा के शुरुआती दौर में हो गया था, ठीक है, इयोसीन एपॉच और पैलियोसीन एपॉच के आसपास, ठीक है, यहीं से हिमालय पर्वत की उत्पत्ति होना शुरू हुआ, ठीक है। और अभी आपने देखा कि प्रीकैम्ब्रियन पीरियड से ही जो है प्रायद्वीपीय खंड का निर्माण शुरू हो गया था। तो हिमालय कितनी नवीन पर्वतमाला है इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं, ठीक है। जो ये प्रायद्वीपीय भूभाग है वो भारतीय प्लेट का हिस्सा है, ठीक है, और जो ये हिमालय पर्वतमाला का जो क्षेत्र है वो यूरेशियन प्लेट का हिस्सा है, ठीक है। तो प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के अनुसार, ठीक है, ये भारतीय प्लेट उत्तर की ओर मूव होना शुरू हुई, ठीक है, और यूरेशियन प्लेट के नीचे सबडक्ट होने लगी, ठीक है। इस प्रोसेस में क्या हुआ, जो बीच का ये टेथिस सागर था, इस टेथिस सागर में जो अवसाद थे उन अवसादों में मोड़ उत्पन्न होने लगे, ठीक है ना, मोड़ उत्पन्न होने लगे, वलन उत्पन्न होने लगे, और फाइनली ये वलन जो है हिमालय पर्वतमाला के रूप में हमारे आज सामने आए हैं, ठीक है ना, हिमालय पर्वलित पर्वतमाला के रूप में सामने आए हैं। तो इस हिमालय पर्वतमाला में कौन-कौन सी चट्टानें हैं? बेसिकली इसमें सबसे पहले तो तीन बड़ी श्रेणियां पाई जाती हैं, ग्रेटर हिमालय, लेसर हिमालय और शिवालिक हिमालय। ग्रेटर हिमालय में ग्रेनाइट मौजूद है। ग्रेनाइट भी बेसिकली 3000 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में ही पाया जाता है, ठीक है ना, 3000, 4000, 5000 इस प्रकार से अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में मौजूद है ग्रेनाइट। और उसके नीचे वाले इलाकों में मेटामॉर्फिक रॉक्स, नीस और शिस्ट की प्रधानता है। लेसर हिमालय में मेटामॉर्फिक सेडिमेंट्री रॉक्स ज्यादा मिलते हैं, मतलब क्वार्ट्जाइट, मार्बल, स्लेट, फिलाइट, शिस्ट, ठीक है, मेटामॉर्फिक रॉक है, ठीक है, कुछ सेडिमेंट्री रॉक है, ठीक है, ये ग्रेटर हिमालय में नहीं पाई जाती हैं। और शिवालिक हिमालय में सैंडस्टोन और मडस्टोन पाए जाते हैं, ठीक है। तो हिमालय की जो तीन प्रमुख श्रेणियां हैं उन श्रेणियों में भी अलग-अलग प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं, ठीक है ना।
और हिमालय क्षेत्र में जो प्रमुख स्ट्रक्चर्स हैं, जैसे यहाँ पर थ्रस्ट मौजूद हैं, जैसे एमसीटी है, main central thrust line, MBT है, मेन बाउंड्री थ्रस्ट लाइन, ठीक है, इसको अभी हम आगे कवर करेंगे। मेजर फॉल्ट्स हैं, फॉल्ट्स क्या होते हैं, जो बेसिकली जो फ्रैक्चर्स होते हैं, जो क्रैक्स होती हैं, वो क्रैक्स जब कुछ किलोमीटर की लंबाई तक फैल जाते हैं तो वो फॉल्ट्स कहलाते हैं, ठीक है। फिशर्स हैं, फिशर्स क्या होते हैं, जो स्मॉल अमाउंट के जो फ्रैक्चर्स होते हैं, बहुत ही मामूली जो फ्रैक्चर्स होते हैं वो फिशर्स कहलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसमें सूचर जोन्स, सूचर जोन्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये बेसिकली क्या होती है, टेक्टोनिक लाइन होती हैं, ठीक है ना, टेक्टोनिक लाइन होती हैं, मतलब एक ऐसी लाइन होती है जिसके सहारे दो महाद्वीपीय प्लेट आपस में टकराती हैं, ठीक है, उनकी बाउंड्री आप कह सकते हैं, ठीक है। जैसे साउथ से कौन सी प्लेट आई थी, इंडियन प्लेट आई थी, ठीक है, और उत्तर में किससे टकराई थी वो, यूरेशियन प्लेट से, ठीक है ना। तो इंडियन प्लेट दक्षिण से उत्तर की ओर आई थी और यूरेशियन प्लेट से टकराई थी, और टकराने पर ये यूरेशियन प्लेट के नीचे सबडक्ट हो गई थी, मतलब घुस गई थी, उसके नीचे घुस गई थी। तो जहां पर दो प्लेटें आपस में टकराती हैं और जुड़ती हैं, ठीक है ना, तो वहां पर एक ज्वाइंट लाइन बन जाती है, ठीक है, ज्वाइंट लाइन। और इसी ज्वाइंट लाइन या टेक्टोनिक लाइन को कहते हैं सूचर जोन्स। जैसे हिमालय में एक प्रमुख सूचर जोन कौन सा है, the Indus Tsangpo suture zone, Tsangpo suture zone, इसे शॉर्ट में I T S Z भी कहते हैं, इंडस सांगपो सूचर जोन, ठीक है, जो कि इंडियन प्लेट और एशियन प्लेट या यूरेशियन प्लेट को अलग करता है। और इसी सूचर जोन के उत्तर में मौजूद है ट्रांस हिमालय, ठीक है, और दक्षिण में जो तीनों प्रमुख श्रेणियां हैं, ग्रेटर हिमालय, लेसर हिमालय और शिवालिक, ठीक है ना। तो इसका अर्थ क्या हुआ, जो ये ट्रांस हिमालय का जो क्षेत्र है वो इंडियन प्लेट में मौजूद नहीं है, वो कौन सी प्लेट पर है, यूरेशियन प्लेट में, ठीक है। और जो ग्रेटर हिमालय, लेसर हिमालय और शिवालिक की जो श्रेणियां हैं वो कहाँ मौजूद है, वो इंडियन प्लेट पे मौजूद है। और इन दोनों प्लेट्स को जो लाइन अलग करती है उसे कहते हैं सूचर जोन, और इसका नाम है the Indus Tsangpo suture zone, ठीक है। तो इस प्रकार हिमालय में ये प्रमुख स्ट्रक्चर्स भी मौजूद हैं। अब बात करते हैं सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र मैदान की। देखो, हिमालय के दक्षिण में और प्रायद्वीपीय खंड के उत्तर में जो मैदानी भाग है वो कहलाता है सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र मैदान। यहाँ पर सिंधु नदी को भी लिया गया है। बेसिकली सिंधु का जो मैदान है वो पाकिस्तान में है, लेकिन अगर हम इस राजनीतिक बंटवारे को हटा दें तो ये जो पूरा जो मैदानी भूभाग है वो सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र मैदान कहलाता है, ठीक है। बेसिकली ये मैदान एक भू अभिनति गर्त कहलाता है। ये भू अभिनति गर्त क्या है, देखो, भूपरपट्टी में वृहद गर्त, भूपरपट्टी मतलब क्रस्ट में, ठीक है, जो क्रस्ट अभी बताया था, जो क्रस्ट में एक वृहद गर्त जो सैकड़ों किलोमीटर की लंबाई में फैला हुआ एक गहरी खाई है। ठीक है, देखो ये गर्त कैसे बना, आइए समझते हैं। तो अभी बताया कि जो प्रायद्वीपीय खंड है, कि भारत के दक्षिण में जो ये प्रायद्वीपीय खंड है, ये प्रायद्वीपीय खंड किसका हिस्सा है? भारतीय प्लेट का हिस्सा है। अभी बताया था ना, ये इंडियन प्लेट का हिस्सा है, इंडियन प्लेट, भारतीय प्लेट का, ठीक है। और जो हिमालय पर्वतमाला है वो यूरेशियन प्लेट के अंतर्गत थी, मतलब जो ये अपर पोर्शन था ये यूरेशियन प्लेट के अंतर्गत था, और प्रायद्वीपीय खंड दक्षिण से उत्तर की ओर मूव हुआ, ठीक है ना, ये पोर्शन दक्षिण से उत्तर की ओर मूव हुआ। तो इसके मूव होने पर पहले यहाँ पर क्या मौजूद था? पहले यहाँ पर था टेथिस समुद्र, ठीक है, टेथिस सागर मौजूद था। जब ये दक्षिण से उत्तर की ओर मूव हुआ तो इसी के अवसादों में जो वलन पड़े, उन वलन से किसका निर्माण हुआ? हिमालय पर्वतमाला का निर्माण हुआ। और जब इसके अवसाद एक निश्चित ऊंचाई तक एक विशाल पर्वतमाला के रूप में खड़े हो गए तो यहाँ पर एक विशाल गर्त का निर्माण हुआ, जिसे भू अभिनति गर्त भी कहा जाता है, ठीक है ना। लेकिन आज हमें ये गड्ढा दिखाई नहीं देता, ये गर्त दिखाई नहीं देता है। क्यों? क्योंकि हिमालय क्षेत्र से जो नदियां यहाँ आती हैं और प्रायद्वीपीय खंड से जो नदियां यहाँ पर आती हैं, इन नदियों के अवसाद इस गड्ढे में भरने भरते चले गए, ठीक है। और कालांतर में निरंतर भरने के कारण आज यहाँ पर एक विस्तृत मैदान हमें दिखाई देता है, जिसे कहते हैं सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र मैदान, ठीक है। इसमें दोनों ओर की नदियों के द्वारा निक्षेप इसमें जमा किया जाता है, ठीक है। तो प्रायद्वीपीय भारत की जो यहाँ की प्रमुख नदियां हैं, जो गंगा और यमुना की प्रमुख सहायक नदियां हैं, ठीक है, चंबल, बेतवा, केन हो गया, ठीक है, ये नदियां जो हैं उत्तर की ओर मूव करती हैं और हिमालय क्षेत्र की जो नदियां आती हैं वो तो दक्षिण की ओर आती आती हैं, ठीक है। तो इन दोनों नदियों से ये गड्ढा भर गया और जिसके कारण एक विशाल मैदान का निर्माण हुआ। इसीलिए यहाँ पर जो प्रमुख जलोढ़ मिट्टी के निक्षेप यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। नदी किनारे आपने गोल पत्थर देखे होंगे, ठीक है, तो वो निक्षेप यहाँ पर सबसे ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। तो ये थी भारत की भूवैज्ञानिक संरचना, चट्टानी संरचना, ठीक है, जिसके आधार पर प्रायद्वीपीय खंड था, सबसे पुराना, सबसे विशाल, ठीक है, और ज्वालामुखी जो लावा से निर्मित जो भूभाग है वो प्रायद्वीपीय खंड है। उसका टाइम पीरियड ही काफी अलग है सबसे स्टार्टिंग में, ठीक है। दूसरे उसके बाद बनी हिमालय पर्वतमाला, ठीक है, और जो सबसे लास्ट में बना वो बना सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान। तो तीनों की Geological Structure काफी अलग अलग है, ठीक है। तो हमने शुरू में जो बात की थी कि जो संरचना है वो स्थल रूपों को प्रभावित करती है, ठीक है। तो आप जानते हैं कि भारत की जो भूवैज्ञानिक संरचना है वो किस प्रकार से स्थलाकृतियों को प्रभावित करती है, ठीक है।
इसके लिए मैंने एक डिटेल्ड में वीडियो बनाई है, क्लास नाइन का जो दूसरा चैप्टर है प्लेट टेक्टोनिक और भारत का भौतिक स्वरूप, बहुत ही डिटेल्ड में वीडियो है, आप जाकर उसे देख सकते हैं। मैं उसे यहाँ पर रिपीट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। इसका लिंक ऊपर आई बटन पर भी है और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है, ठीक है, तो आप जाकर उसे चेक कर सकते हैं। तो ये था आज का लेक्चर जिसमें आपने जाना भूवैज्ञानिक संरचना और भारत की स्थलाकृतियों के बारे में, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए वर्क हार्ड बट जॉयफुली।